हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं sangeeta. मैं आप सभी का स्वागत करती हूं अपने YouTube channel cook with sangeeta UP में। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूं kache kele ki testy recipe। उसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है लहसुन की कुछ कलियां, उनको बारीक काट कर लिया है। साथ में ली हरी मिर्च, उसको भी बारीक कट किया है। एक बड़े साइज का प्याज लिया है, उसको मैंने लच्छे में कट कर लिया है। और ये कि मैंने टमाटर लिया है, इसको भी मैंने बारीक काट लिया है। धनिया की कुछ पत्ती ली है, इनको भी वॉश करके अच्छे से बारीक कट कर लिया है। ये मैंने कच्चे केले लिए हैं, इनको छील करके राउंड शेप में वॉश करके अच्छे से कट कर लिया है। कढ़ाई में मैंने ये सरसों का तेल इस्तेमाल किया, आप चाहें तो कोई और ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल हमारा गर्म हो जाएगा तो हम इसमें जीरा, हींग और लहसुन साथ में ही प्याज को ऐड कर देंगे। तो प्याज को हमें तब तक पकाना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो इसको चला करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम इस स्टेज पे जो हरी मिर्च काट के रखे थे उसको ऐड कर देंगे और इसको प्याज के साथ में मिक्स कर देंगे। तो हरी मिर्च को हमने बाद में इसलिए डाला है ताकि ये तेल में जले नहीं और अच्छे से पक भी जाए। तो प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें अपने जो टमाटर काट के रखे थे उसको ऐड कर देंगे। टमाटर को सॉफ्ट होने तक हमें ऐसे ही चला करके अच्छे से पका लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, टमाटर हमारे गल गए हैं। इनको चला करके अच्छे से मैंने पका लिया है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने सबसे पहले लिया है दो चम्मच धनिया, साथ में ली है आधा चम्मच से कम लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। मसाले हमारे जले नहीं, इसलिए हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया है और इनको चला करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मसालों को तब तक पकाना है जब तक इसमें साइड से तेल हमारा दिखने ना लगे। इनको चला करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाले हमारे पक गए हैं, तेल हमारा साइड से दिख रहा है। अब इस स्टेज पे हम इसमें जो केले काट के रखे थे उसको ऐड कर देंगे और मसालों के साथ में अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो इसको काफ़ी अच्छे से चला करके मिक्स करना है ताकि जो मसाला है केले के पीस के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। तो हमने मसालों के साथ में इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसको पाँच से छः मिनट के लिए ढक करके पकने के लिए छोड़ देंगे। तो पाँच से छः मिनट हो गया है फ्रेंड्स, आइए इसको वापस से चेक कर लेते हैं। तभी हमने इसको चलाया नहीं है, पहले हमने इस, इसमें नमक ऐड किया है। तो आप नमक अपने स्वाद के अनुसार ऐड करिएगा। नमक डाल करके इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे और साथ में ही बिल्कुल थोड़ा सा पानी का इस्तेमाल कर लेंगे ताकि केले हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। और इनको अच्छे से मिक्स करके स्लो टू मीडियम आंच पे इसको प्लेट से ढक करके फिर से पाँच से छः मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देना है। तो पाँच से छः मिनट हो गया है फ्रेंड्स, इसको वापस हम चेक कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सब्ज़ी हमारी बन करके रेडी हो गई है। अब सबसे पहले इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, इसको मैंने बीच में भी एक बार अच्छे से चला दिया था। तो सब्ज़ी हमारी बन कर के रेडी है। हम इसमें हरा धनिया ऊपर से डाल देंगे। तो आइए सब्ज़ी को सर्व करके देख लेते हैं। तो सब्ज़ी को हम एक बाउल में निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए सब्ज़ी हमारी कितनी बढ़िया सी बन कर के रेडी हो गई है। ऊपर से इसको धनिया पत्ता से गार्निशिंग कर देंगे। तो सब्ज़ी हमारी बन कर के रेडी हो गई है। आप भी बनाइए और इन्जॉय करिए अपनी फैमिली के साथ में। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा आप लोगों को तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.